नमस्कार मित्रों, मैं आपको ऐसी रहस्यमयी चमत्कारी वनस्पति के बारे में बताने जा रहा हूं जिसके द्वारा तांबे को सोना बनाया जा सकता है और पारे को भी सोना बनाया जा सकता है। मित्रों, यह जो वनस्पति होती है बहुत ही दुर्लभ होती है और इस वनस्पति का नाम है तेलियाकंद। जी हाँ दोस्तों, तेलियाकंद एक दुर्लभ वनस्पति है जो कि आसानी से नहीं मिलती है। इसको खोजने के लिए हमें बहुत ही कठिन परिश्रम करने की आवश्यकता पड़ती है। मित्रों, जो तेलियाकंद होता है इसमें मादा और नर तेलियाकंद होता है, लेकिन जो यह शक्ति होती है यह शक्ति केवल और केवल नर तेलियाकंद के पास होती है। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों यह बहुत ही चमत्कारी होता है और बहुत ही खतरनाक और जहरीला होता है। जी हाँ दोस्तों, और मित्रों जो पुराना ग्रंथ है उसमें इस चमत्कारी teliyakand वनस्पति के बारे में बताया गया है कि इसके कंद के पास, इसके जड़ में दो जहरीले सांप रहते हैं अपना घर बना करके, और जो भी इस वनस्पति को उखाड़ने के लिए जाता है तो दोस्तों यह सर्प उसके पीछे पड़ जाते हैं। लेकिन दोस्तों हमें इस वनस्पति को बड़े ही सावधानी पूर्वक प्राप्त करने की आवश्यकता है। और तो और मित्रों, इसके द्वारा बहुत सारे रोगों को ठीक किया जा सकता है और मनुष्य के अंदर छुपी रहस्यमयी अलौकिक शक्तियों को जागृत किया जा सकता है। जैसे कि मनुष्य आसानी से एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है teliyakand वनस्पति के द्वारा। इसके द्वारा अपनी आयु को बढ़ा सकता है, यानी कि मित्रों एक तरह से वह मृत्यु पर विजय पा सकता है। लेकिन अमर तो नहीं हो सकता, लेकिन कुछ काल तक मृत्यु पर जो है मित्रों अपना कब्जा पा सकता है। इस teliyakand के द्वारा भयंकर से भयंकर रोग भी ठीक किए जा सकते हैं। लेकिन दोस्तों इस वनस्पति का हम ऐसे प्रयोग नहीं कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों यह teliyakand बहुत ही जहरीला होता है, पहले इसको शुद्ध किया जाता है। तो दोस्तों मैं आपको teliyakand वनस्पति के बारे में, जो कि बहुत ही चमत्कारी है और रहस्यमयी शक्तियों से परिपूर्ण है, तो दोस्तों आप सभी से अनुरोध है, अगर आपको ऐसी ही जानकारी चाहिए तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी दबा लीजिए सही प्रकार से, और हमारी वीडियो को लाइक कर लीजिए, साथ में इस जानकारी को दूसरे के साथ भी शेयर कर लीजिए। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि हम अपने चैनल के माध्यम से तरह तरह की रहस्यमय जानकारियां लेकर के आते हैं, जैसे कि तांत्रिक वनस्पति, रहस्यमय जड़ी बूटियाँ तथा रहस्यमय पक्षी तथा रहस्यमय तांत्रिक साधनाएँ और कई प्रकार के रहस्यमय ज्ञान लेकर के आते रहते हैं। तो दोस्तों प्लीज आप सभी से अनुरोध है, हमारी वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारी वीडियो को जो है मित्रों लाइक करें और घंटी भी जरूर दबाएँ ताकि आप हमसे जुड़े रहें और भविष्य में जब भी हम कोई नई वीडियो बनाएंगे उसका आपको संकेत प्राप्त हो जाएगा। तो दोस्तों teliyakand aushdhi के बारे में आपने सुना जरूर होगा, परंतु teliyakand का पौधा शायद ही आपने देखा होगा क्योंकि यह बहुत ही दुर्लभ प्रजाति का पौधा है। तो मैं आपको बताता हूं असली teliyakand के पौधे के बारे में और इसके चमत्कारी प्रयोग के बारे में। teliyakand एक चमत्कारी दिव्य औषधि है और आयुर्वेद के अनुसार, जी हाँ दोस्तों, आयुर्वेद के अनुसार चौसठ दिव्य औषधि में से सबसे दुर्लभ और चमत्कारी माना गया है। भारत में teliyakand की अनेक प्रजातियां पाई जाती हैं, जिसमें से सारोमेटम बेनोसम नाम की इस प्रजाति को असली teliyakand माना गया है। मित्रों हम आपको इस वीडियो में असली teliyakand को, जी हाँ दोस्तों, जो असली teliyakand है उसको कैसे पहचान सकते हैं ताकि आपको कोई मूर्ख ना बना पाए, वो भी हम बताएंगे कि इसकी असली पहचान क्या है। क्योंकि दोस्तों teliyakand जैसे दिखने वाले इस धरती पर अनेक पौधे हैं, अनेक वनस्पतियां हैं, जिससे कि साधक और हमारे प्यारे दर्शक धोखा खा जाते हैं। तो दोस्तों हम सब कुछ बताएंगे, लेकिन आपको यह वीडियो पूरा अंत तक देखना पड़ेगा और सही से वीडियो को स्किप मत करिएगा, क्योंकि आपको वीडियो में बहुत कुछ बारीकी से बताया जा रहा है जो कि आपको कहीं पर नहीं बताया जाता होगा। यह विशेषता, जी हाँ दोस्तों, कहने का अर्थ है मित्रों, यह विशेषता मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तरांचल, अमरकंटक, हिमाचल आदि क्षेत्र में पाया जाता है। दोस्तों teliyakand बहुत ही जहरीला होता है। इसे बिना शोधन किए अर्थात बिना शुद्ध किए आयुर्वेद में इसका प्रयोग नहीं लाया जा सकता। इसके कंद के छोटे-छोटे टुकड़े करके गौमूत्र या नमक के पानी में डालकर तीन दिन तक रखा जाए और तत्पश्चात यानी इसके बाद गाय के दूध में उबालकर सुखा लिया जाए तो यह सेवन करने योग्य हो जाता है। परंतु इसका सेवन बहुत ही सावधानी पूर्वक तथा अल्प मात्रा में किया जाना चाहिए, अर्थात बहुत ही सावधानी से कम मात्रा में इसका प्रयोग करना चाहिए। अगर कोई व्यक्ति इसका बिना शुद्ध किए हुए प्रयोग करता है तो दोस्तों उसकी मृत्यु भी हो सकती है। इस चीज का विशेष ध्यान रखें, ठीक है दोस्तों। और मित्रों आप इसका जब प्रयोग करते हैं इसका लाभ या हानि होता है, इसकी जिम्मेदार आप स्वयं होंगे। तो दोस्तों इसलिए वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा और यह वीडियो हम केवल और केवल जानकारी के उद्देश्य से बता रहे हैं और बना रहे हैं। तो दोस्तों अल्प मात्रा में ही इसका प्रयोग हमें करना चाहिए। teliyakand के सेवन से कैंसर, अस्थमा, मिर्गी रोग, गांठिया रोग, चर्म रोग, सफेद दाग, सर्प विष और कंठमाला रोग, जलोदर रोग इत्यादि, यानी कि ये सारे रोग teliyakand के प्रभाव से जड़ से नष्ट हो जाते हैं। teliyakand का चूर्ण एक ग्राम की मात्रा में गाय के दूध के साथ 21 दिनों तक सेवन किया जाए तो शरीर का कायाकल्प हो जाता है। अर्थात मित्रों, आपके शरीर में जो झुर्रियां होती हैं, अगर आप बूढ़े हैं तो दोस्तों आप जवान दिखने लग जाएंगे, आपके अंदर 25 साल तक की चुस्ती आ जाएगी और दोस्तों जो आपका शरीर है बहुत बलवान हो जाएगा और रोगों से आप मुक्त हो जाएंगे और आप बहुत ही शक्तिशाली हो जाएंगे। आपके अंदर इतना बल आ जाएगा कि आप दोस्तों आप एक लोहे की मजबूत सरिया को भी मोड़ सकते हो। जी हाँ दोस्तों, इतनी शक्तिशाली होती है। लेकिन इसमें जो है मित्रों बहुत ही सावधानी से इसका प्रयोग करना चाहिए और अच्छे विशेषज्ञ के निगरानी में इसका प्रयोग करना चाहिए। और दोस्तों इसके प्रयोग से सफेद बाल काले हो जाते हैं। teliyakand जब 12 साल पुराना हो जाता है तब वह चमत्कारी गुणों से युक्त हो जाता है। अर्थात जो teliyakand होता है मित्रों, जो जो नर teliyakand होता है वह 12 साल का चक्र पूरा करता है। मान लीजिए कि कोई teliyakand का जो पौधा होता है वह वह पौधा है, तो दोस्तों जो teliyakand का पौधा होता है ना मित्रों, जैसे मूली के पत्ते होते हैं ना, सेम वो ऐसा होता है, लेकिन यह मूली के पौधे से बड़ा होता है, यानी कि पांच फीट के आसपास या पांच फीट के ऊपर होता है यह पौधा, ठीक है। और इसके पत्ते मूली जैसे बड़े बड़े पत्ते होते हैं और इसकी जड़ में कंद होता है। असली प्रयोग इसके कंद में, कंद का होता है और सारी शक्ति इसके कंद में होती है, सारी शक्ति इसके कंद में होती है। और यह teliyakand 12 साल का जब चक्र पूरा कर लेता है तब इसके अंदर कुदरती तौर पर जो है इसके अंदर अद्भुत रहस्यमयी शक्ति आ जाती है। जी हाँ दोस्तों, अद्भुत प्राकृतिक औषधीय गुण आ जाते हैं, जिसके कारण यह teliyakand कोई भी कार्य को आसानी से कर देता है। मित्रों क्या होता है कि यह teliyakand जो है 12 साल का चक्र कैसे पूरा करता है, यह भी मैं आपको बता देता हूं। जब teliyakand धरती पर होता है तो दोस्तों क्या होता है, जब वह नया पौधा होता है तब उसमें छोटा सा कंद होता है। तो क्या होता है मित्रों, बरसात के टाइम पर इसके पत्ते बड़े बड़े होते हैं और अच्छा हरा भरा रहता है। जैसे ही गर्मी आती है मित्रों तो दोस्तों इसके पत्ते सूख जाते हैं और झड़ जाते हैं और टूट जाते हैं और इसका जो कंद होता है वह धरती में सुरक्षित रहता है जमीन के अंदर। और फिर मित्रों जैसे ही बारिश आती है तो दोबारा से इस कंद में पत्ते आ जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, और जैसे ही पत्ते आ जाते हैं तो दोस्तों फिर गर्मी आती है, फिर इसके पत्ते सूख जाते हैं, झड़ जाते हैं, फिर बरसात का मौसम आता है, फिर इसमें नए पत्ते आ जाते हैं। यानी कि इसी तरह यह प्रक्रिया चलती रहती है। ये जो प्राकृतिक प्रक्रिया है तेलियाकंद की चलती रहती है। और यह तेलियाकंद 12 साल, जी हाँ दोस्तों, 12 साल तक यह जब चक्र काटता है और 12 साल पुराना हो जाने के बाद तब इसमें अद्भुत शक्ति आती है। और दोस्तों, जहां पर यह teliyakand होता है वहां की मिट्टी तेल जैसी होती है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों इसकी यही खासियत है। और मित्रों, तब वह चमत्कारी गुणों से युक्त हो जाता है और इसके कंद में से तेल जैसा, जी हाँ दोस्तों, तेल जैसा तरल पदार्थ निकलने लगता है। और इसके आसपास की मिट्टी जो होती है दोस्तों, वो तेलीय होती है, यानी कि चिकनी होती है। उसमें ऐसा लगेगा कि किसी ने यहाँ पर तेल वगैरह डाला हो। इसकी यह पहचान है उसकी मिट्टी की। और जिसके प्रभाव से teliyakand के आसपास की मिट्टी तेलीय हो जाती है, अर्थात तेल जैसी हो जाती है। कहा जाता है teliyakand के नीचे जहरीले सर्पों का निवास रहता है, यानी कि मित्रों जो teliyakand का पौधा होता है वहां पर जहरीले सांपों का निवास होता है, जो कि आम सांपों से चार गुना ज्यादा शक्तिशाली होते हैं। इसलिए इसे निकालते समय हमेशा सतर्क रहना चाहिए। कहा जाता है teliyakand में लोहे की कील को, जी हाँ दोस्तों, लोहे की कील को कुछ देर चुभाकर रखने से कील गलकर पूरी तरह से गिर जाती है। यह इस teliyakand की पहचान है जो असली teliyakand होता है। teliyakand सर्पदंश की रामबाण औषधि है। सर्प या बिच्छू के काटे हुए स्थान पर teliyakand को पीस कर लेप करने से इसका प्रभाव तुरंत समाप्त हो जाता है। दोस्तों, teliyakand बहुत ही चमत्कारी है। और मित्रों, हम आपको आगे ये भी बताएंगे कि किस प्रकार से अपनी शरीर के अंदर अलौकिक शक्तियों को जगा सकते हैं और tambe dhatu को और para dhatu को सोना कैसे बना सकते हैं। कहा जाता है teliyakand के रस में शुद्ध तांबे को पिघलाकर डाला जाए तो तांबा धातु शुद्ध सोने में परिवर्तित हो जाता है, अर्थात तांबा सोना बन जाता है। teliyakand के रस में शुद्ध पारे को घोटने से अर्थात मर्दन से पारा ठोस रूप धारण कर लेता है और फिर पारे की गुटका बनाकर यदि मुंह में रख लिया जाए तो मनुष्य के अंदर अलौकिक शक्तियों का संचार होने लगता है, अर्थात मनुष्य आसानी से हवा में उड़ सकता है और यहाँ वहां आ जा सकता है और इससे हैरत अंगेज कारनामे कर सकता है। इसके प्रभाव से शरीर के सभी प्रकार के रोगों का नाश होता है। teliyakand के माध्यम से पारे से भी सोना बनाया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, पौराणिक ग्रंथों में लिखा गया है कि गंधक, मित्रों गंधक नाम का एक तत्व होता है, पदार्थ होता है, ठीक है मित्रों। तो गंधक के तेल में पारे को तीन दिन तक घोंट कर, जी हाँ दोस्तों, गंधक के तेल में पारे को तीन दिन तक घोंट कर तेलियाकंद के रस में डाला जाए तो पारा ठोस रूप ले लेता है और सोने में बदल जाता है। इस प्रक्रिया में गंधक के तेल को पारे में घोटने से पारे का एक इलेक्ट्रॉन कम हो जाता है तथा गंधक पारे में पीला रंग देता है। जो मित्रों गंधक नाम का धातु होता है, यह पारे में पीला रंग देता है और teliyakand पारे को ठोस कर देता है। इस प्रकार से पारा शुद्ध सोने में परिवर्तित हो जाता है। दोस्तों teliyakand के और भी बहुत सारे चमत्कारी फायदे हैं जो हम आपको अपनी अगली वीडियो में बताएंगे। लेकिन दोस्तों teliyakand वास्तव में ही बहुत ही ज़्यादा जहरीला होता है, दुर्लभ वनस्पति है, इसको आसानी से कोई प्राप्त नहीं कर सकता है। जब भी कोई इस पौधे को अगर खोज ले तो दूर से इस पौधे में जो इस पौधे का तना होता है रस्सी बांध ले। जी हाँ दोस्तों, रस्सी बांध के कम से कम रस्सी होनी चाहिए मित्रों 25 मीटर लंबी रस्सी होनी चाहिए, तब इसको खींचना चाहिए। अगर आप पास जा कर के खींचते हैं तो बहुत ही ज़्यादा सावधानी बरतने की आवश्यकता है। इस teliyakand में अद्भुत गुण होते हैं। इसके दोस्तों और भी फायदे हैं जो कि हम अपनी अगली वीडियो में बताएंगे। मित्रों teliyakand के इतने फायदे हैं ना, अगर मैं गिनाने बैठ जाऊं मित्रों तो सुबह से शाम हो जाएगी। इसलिए दोस्तों मैं आपको जो है जो भी जानकारी देता हूं विस्तार पूर्वक देता हूं ताकि आपके मन में कोई संशय ना रहे, कोई भ्रम अर्थात कहने का मतलब है आपके मस्तिष्क में किसी भी प्रकार का कोई जो है भ्रम ना रहे। और मैं आपको जो भी जानकारी देता हूं विस्तार पूर्वक इसलिए देता हूं, इसलिए वीडियो हमारी लंबी हो जाती है, क्योंकि हम जो भी जानकारी देते हैं विस्तार पूर्वक देते हैं। और चाहता तो दोस्तों आपको पाँच मिनट की भी, दो मिनट की भी वीडियो बनाकर दे सकता था, लेकिन दोस्तों उसमें क्या है ना कि आपको सही से जानकारी नहीं मिल पाती। तो दोस्तों आप जो है इस जानकारी का लाभ लीजिए, और अगर मुझसे इस वीडियो में कोई त्रुटि हो गई हो तो कृपया करके मुझे क्षमा करने का कष्ट करें। और जो भी आपके सवाल हैं, जो भी आपकी मंशा है, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए, हम आपके सवालों के जवाब देना, देने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों इसी तरह आप हमारे साथ जुड़ें और इस वीडियो को शेयर करें ताकि दूसरे भी इस जानकारी का लाभ लें। उम्मीद करेंगे कि आपको यह रहस्यमयी जानकारी पसंद आएगी। और आपने हमारी वीडियो देखी, आपका हृदय से आभारी हूँ मित्रों, धन्यवाद।